पीथमपूर के सेक्टर वन्थाना के महुन नीमच मार्क पर इस्थित स्टेट बैंक ओफ इंडिया के एटियम पर शुक्रवारतर के लगभग चार बजी एटियम लूटने की नियस से पहुचे अग्यात आरुपियों ने एक सुरच्छा कर्मी काड की हत्या कर दी गई मिली जानकारी के अनुसार बैंक मेनेजर चेयन रूनी वाल को सुचना मिली कि इनके पीथमपूर बैंक में लगे एटियम में घटना घटित हुई है उन्होंने तुरंत पुलिस को सुचना दी सुचना के बाद पीथमपूर पुलिस मौके पर पहुची तो पाया की एटियम क अंदर वबा हर खोन बिखरा पड़ा है और अंदर सुरच्छा कर्मी गजराज सिंग उम्र लगभग 55 वर्स की लास पड़ी है घटना के दौरान कितने लोग थें इसका पता भी नहीं चल सका है थाना प्रभारी और CSP घटना इस्थल का निरिश्चर कर जांच में जुटे है आरोपित ने ATM के बाहर कुर्सी पर बैठे गाट को पहले पीछे से वार कर गनभीर खायल किया फिर उसे खीच कर अंदर ले गया काफी संगर्स के बाद आरोपित ने कपड़े से गाट का गला घोड दिया जानकारी के अनुसार आरोपित अपने साथ कटर मसीन भी लाए थे जिससे उनका मकसद ATM को तोड़ कर उसमें रखा नगद रुपे निकालना था घटना इस्तल पर फिंगर प्रिंट एक्सपर्ट को बुलाया गया जिससे आरोपित की पहचान आसान हो सकी आरोपित ने मूँ पर कपड़ा लपेट रखा था फिलहाल गाट के सब को पोस्माट इस्तल पर पहुँच गया और आरोपित को गिरफतार करने की मांग को लेकर महु नीमच फोर्ड लेन मार्ग पर आगोशी चक्का जाम कर दिया है पुलिस लोगों को समझा कर यातायात खुलवाने का प्रयास कर रही है खबर लिखे जाने तक चक्का जाम जारी है गौरत त दूसरी बार हत्या के मामले में राजमार्ग जाम हुआ है इससे पुलिस की निस्क्रिता पर सवाल उठाये जा रहे हैं सक्सेज नहीं हुआ और पुलिस के सायरन बजने साय सायरन की आवाज आने से यहां से बग्के रहा हैं सर अभी तक कुई गिरफ्तारी हुई है कि क्लू मिले हैं बहुत जल्दी इसमें इसको क्रेस कर लिया जाएगा आपका नाम हुद पता है तो नहीं सिस्पी पीता हुआ इतने सुन्दर सुन्दर गेहने हैं लाए दुलिहन के रूप में चार्चांद लगाए संबड़िया संबड़िया प्यार के रिष्टे को और गेहर बनाए संबड़िया आपुषण का जादू है छाए संबड़िया आपुषण संबड़िया आपुषण संबड़िया माल डगेह संबड़िया ऐनापड़िया